नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। आज हम बात करेंगे Weekly Current Affair के बारे में, जो सीरीज लेकर आते हैं उसी में पार्ट थ्री है ये, और ये मार्च का Current affair है। जिन लोगों ने पुराने videos नहीं देखे हैं उन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसे वहां से देख सकते हैं। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं पार्ट थ्री। पहला है इस क्वेश्चन है इसमें, छठे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 के मुख्य समारोह का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा लेह लद्दाख में। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर मुख्य समारोह 21 जून 2020 को लद्दाख की राजधानी लेह में होगा और इसका जो नेतृत्व होगा वो श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी करेंगे। अगला प्रश्न है, फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट में एक अमेरिकी संस्थान फ्रीडम हाउस ने भारत को कौन से स्थान पर रखा है? तो इस रिपोर्ट में भारत को जो स्थान दिया गया है वो दिया गया है तेरासी, तेरासीवा, 83। इस रिपोर्ट में दो संकेतकों का प्रयोग किया जाता है, राजनीतिक अधिकार और दूसरा है नागरिक स्वतंत्रता। 0 से 40 अंक राजनीतिक अधिकार और नागरिक स्वतंत्रता है 0 से 60 अंक। इस रिपोर्ट में फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन को 100 में से 100 अंक मिले हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत को दुनिया के स्वतंत्र देशों की श्रेणी में रखा गया है। ये जितने भी क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ ये आपके सभी आगामी आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही उपयोगी होंगे, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, यूपी का कोई एग्जाम हो, एमपी का हो या फिर वो UPSC एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होगा। अगला है, बीबीसी वर्ल्ड हिस्ट्री मैगजीन सर्वेक्षण में कौन दुनिया के अब तक के सबसे महान नेता बने हैं? तो यह बने हैं महाराजा रणजीत सिंह। इस सर्वेक्षण में भारत में सिख साम्राज्य के 19वीं सदी के शासक महाराजा रणजीत सिंह को अब तक का सबसे महान नेता चुना गया है। जितने भी क्वेश्चन हैं इनमें चाहे अगर जो भी आपको अपनी दृष्टि से इंपॉर्टेंट लगते हैं उनको आप कहीं पर नोट डाउन कर सकते हैं। हाल ही में टाइम मैगजीन ने पिछली सदी की 100 प्रभावशाली महिलाओं की सूची में किसे शामिल किया है? तो इसमें शामिल किया गया है पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और स्वतंत्रता सेनानी अमृत कौर को। टाइम मैगजीन ने spotlights influencer women who were often overshadowed नाम से एक सूची को जारी किया है। अगला है एफ आर आई 516 अंगूर की संकर प्रजाति को अंगूर के किन प्रजातियों के मिश्रण से बनाया गया है? तो यह बनाया गया है अमरीकी काटावावा तथा ब्रिटिश विनिफेरा से। भारत में अंगूर की खेती जो होती है वो सर्वाधिक महाराष्ट्र में होती है। ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, कई बार यूपी ऐसे क्वेश्चंस पूछता है। अगला है, दुनिया में अब मात्र एक दुर्लभ सफ़ेद जिराफ किस देश में बचा है? तो वह बचा है केवल और केवल केन्या में। दुनिया में सफ़ेद जिराफों की संख्या जो है पहले ही बहुत कम थी और शिकारियों ने जो दो बचे हुए थे जिराफ उनको भी मार दिया है, तो अब केवल एक ही मात्र सफ़ेद जिराफ बचा है और जो केवल केन्या में है। हाल ही में international conference of nano science and technology कहाँ आयोजित किया गया है? यह किया गया है कोलकाता में। नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कोलकाता में 5 से 7 मार्च को आयोजित किया गया है। यह डीएसटी नैनो मिशन द्वारा आयोजित किया जाता है। यह कार्यक्रम प्रख्यात वैज्ञानिकों को नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हालिया प्रगति लाने के लिए एक वैश्विक मंच प्रदान करता है। अगला है, हाल ही में BBC Indian sports women of the year 2019 का पुरस्कार किसने जीता है? तो वह जीता है भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने। एथलीट पीटी उषा को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये वन लाइनर क्वेश्चंस नहीं है, इसमें एक क्वेश्चन के अंदर कम से कम आपको 2 से 3 क्वेश्चंस मिल रहे हैं। पीवी सिंधु वर्ष 2019 में बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय महिला, पहली भारतीय बन गई हैं। उन्होंने 5 विश्व चैंपियनशिप पदक हासिल किए हैं। ओलंपिक रजत पदक जीतने वाली वह पहली भारतीय एकल बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। तो ये पीवी सिंधु के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए। अगला है, भारत सरकार ने महामारी रोग अधिनियम अठारह की धारा 2 के प्रावधानों को लागू करते हुए किसे महामारी घोषित किया है? तो वह किया है कोविड नाइन्टीन को। डब्ल्यू एच ओ द्वारा कोविड नाइन्टीन को ग्लोबल पैंडेमिक घोषित करने के बाद घोषणा की गई है। अठारह सौ सत्तानवे के कानून को पहले तत्कालीन बॉम्बे राज्य में बुबोनिक प्लेग के दौरान लागू किया गया था। ये तो सभी को ही पता है कि कोविड नाइन्टीन आजकल क्या है, जिसको हम कोरोना के नाम से जान रहे हैं, और ये सबसे पहले इसके जो केसेस वुहान चीन में देखे गए थे और अब इसने धीरे-धीरे पूरे विश्व में पैर अपने पसार लिए हैं। अगला है, हाल ही में पूमा की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है करीना कपूर को। स्टूडियो टू स्ट्रीट स्टाइल की अवधारणा पर आधारित इस कलेक्शन में योगा, शारीरिक व्यायाम, पिलेट्स के लिए उपयुक्त विभिन्न तरीके के परिधानों को शामिल किया गया है। अगला है, मंगल मिशन के लिए बनाए गए रोवर मिशन का नाम क्या है? तो इसका नाम है परसेवरेंस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मंगल मिशन से जितनी भी इंफॉर्मेशन है आप उसको कहीं अलग ही नोट करिएगा, और उस क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन उठने के काफ़ी कुछ चांसेस और हो सकता है डीप में भी उठ जाए, तो इसलिए आपको इसके फैक्ट्स देखना बहुत ज़रूरी है।
अगला है, हाल ही में चापचर, हाल ही में चापचर कुट उत्सव कहाँ मनाया गया है? तो यह जो उत्सव है वो मनाया गया है मिजोरम में, और ये मिजोरम का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण त्यौहार है। वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं जोरम थांगा। इस त्यौहार का जो विषय है वो है मिजोस की संस्कृति और नैतिक कोड। चापचर कुट मिजोरम का एक बसंत त्यौहार है। यह झूम की खेती के पूरा होने के बाद हर साल मार्च के महीने में मनाया जाता है। ये आपका होमवर्क है कि आप बताएंगे कि झूम की खेती क्या होती है। ये कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? इसकी थीम क्या है? तो इसकी जो थीम है उसके बारे में भी जानते हैं। ये महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है और इसकी थीम है जनरेशन इक्वलिटी, महिलाओं के अधिकारों को महसूस कर रही हूँ, I am generation equality, realising women's right. अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर विज्ञान ज्योति पहल को भी लॉन्च किया गया है। इस पहल का मुख्य उद्देश्य महिलाओं को विज्ञान को अपने भविष्य के रूप में चुनने के लिए प्रोत्साहित करना है और एस टी ई एम शिक्षा को बढ़ावा देना है। इसका फुल फॉर्म है साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स। इन सभी के लिए ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि विज्ञान ज्योति जो पहल है वो किस दिन लॉन्च की गई थी, तो आपको पता होना चाहिए यह 8 मार्च को लॉन्च की गई थी। हर साल किस दिन विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है? यह मनाया जाता है 3 मार्च को, जो वर्ष 2020 को जैव विविधता सुपर वर्ष के रूप में मनाया गया है। इस वर्ष इसका विषय पृथ्वी पर जीवन को बनाए रखना है। अगला है, नमस्ते ओरछा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? जिसको ये पता होगा कि ओरछा कहाँ है वो इस क्वेश्चन को वैसे ही टिक कर देगा। तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश के निवासी जिले के ओरछा शहर में। अगला है, निवारी जिले में एक ओरछा शहर पड़ता है, वहां पर इसको मनाया जा रहा है। बैड, अगला है, बैडमिंटन एशियन चैंपियनशिप के आयोजन स्थल को चीन से बदलकर क्या कर दिया गया है? इसको कर दिया गया है फिलीपींस। और ये क्यों किया गया है ये हम सभी जानते हैं, कोरोना वायरस को चलते ये इसका स्थान बदला गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बांग्लादेश का राष्ट्र, राष्ट्रीय नारा क्या होगा? उन्होंने अपना नारा बदला है, वो नारा अब होगा जया बांग्ला। जया बांग्ला वर्ष 1971 में पाकिस्तान से बांग्लादेश की स्वतंत्रता के दौरान प्रमुख नारा था। अगला है, प्रत्येक वर्ष किस दिन केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल central industrial security force CISF का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 10 मार्च को। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में CISF अधिनियम 1968 के तहत की गई थी। यह एक अर्धसैनिक बल है जिसका कार्य जो होता है वो सरकारी कारखानों एवं अन्य सरकारी उपक्रमों को सुरक्षा प्रदान करना। अगला है, वसीम जाफर कौन है? तो यह एक बहुत ही प्रसिद्ध बल्लेबाज हैं।
और इनके सभी इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है। इनकी जो उम्र है इस समय पर वो 42 वर्ष के हो चुके हैं और इन्होंने अपना अंतिम टेस्ट मैच अप्रैल 2008 में दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध कानपुर में खेला था। अगला है, विश्व आर्थिक मंच ने कोरोना वायरस के प्रभाव से निपटने हेतु किस संस्था के सहयोग से कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो वह एक जो संस्था है जिसके सहयोग से ऐसा किया है वो है डब्ल्यू एच ओ, विश्व स्वास्थ्य संगठन। विश्व आर्थिक मंच की स्थापना, जो विश्व आर्थिक मंच है इसकी स्थापना 1971 में हुई थी। यह एक गैर लाभकारी एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यह एक स्वतंत्र और निष्पक्ष संगठन है। इसका मुख्यालय जो है वो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। फोरम वैश्विक क्षेत्रीय और औद्योगिक एजेंडे को आकार देने के लिए राजनीतिक, व्यापारिक, सामाजिक और शैक्षणिक क्षेत्र में के अग्रणी नेतृत्व को एक साझा मंच उपलब्ध कराता है। तो ये था पूरा वीडियो current का जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे Like करें, Share करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करें। और इसी तरीके के और videos देखने के लिए उन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसे वहां से देख सकते हैं। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।